हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका easy cooking bite with Rashi में। आज हम बनाएंगे कुटू के आटे और आलू की क्रिस्पी पकौड़ी। इसके लिए मैंने दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं और उन्हें बारीक पतला पतला काट लिया है। काट कर भिगो कर उन्हें अच्छे से वॉश कर लिया है, जिससे आलू का सारा स्टार्च निकल जाए। अब हम इसमें डालेंगे कुटू का आटा और साथ में हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च तीखेपन के लिए। फिर हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसके बाद थोड़ा सा जीरा, जीरे से भी इसका स्वाद बहुत अच्छा हो जाता है। अब क्योंकि हम इसे व्रत के लिए बना रहे हैं, इसलिए हम इस्तेमाल करेंगे सेंधा नमक का। सेंधा नमक मिलाकर फिर हम इन सभी चीज़ों को अपने हाथों की सहायता से अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेंगे आलू के साथ। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में घी डालकर घी को गर्म होने देंगे। मेरे यहाँ तो मैं व्रत की हर चीज़ देसी घी में ही बनाती हूँ। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप किस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं। अब हम आलू के जो छोटे-छोटे पीसेस काटे थे उसे इस घोल के साथ लेते हुए धीरे-धीरे एक-एक करके कढ़ाई में डालते जाएंगे। देखते जाइए कैसे छोटे-छोटे पीसेस मैं इसमें डाल रही हूँ। डालते हुए फिर जब ये हल्के से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तो हम इसे पलट देंगे। आप इन्हें धीमी आंच में ही पकाएं, जिससे हमारे आलू अच्छे से पक जाएं और हमारा कुट्टू का आटा भी कच्चा ना रहे। बीच में आप धीरे-धीरे इन्हें चलाते रहें, पलटते रहें, जिससे ये जले भी नहीं। और हर तरफ से करते हुए जब हमारे कुट्टू के पकौड़े हो जाएं तब हम इन्हें एक छलनी की सहायता से निकाल लेंगे। आलू की ये जो क्रिस्पी पकौड़ियाँ बनी हैं, आप चाहो तो इन्हें सिंघाड़े के आटे में या राजगिरे के आटे में भी बना सकते हैं। ये स्वादिष्ट गर्मा-गर्म पकौड़ियों को आप इंजॉय करिए व्रत की हरी चटनी के साथ, जिसकी रेसिपी मेरे चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल है, जिसे आप यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।